जय हिंद दोस्तों, आप सभी को Knowledge jee 24 में स्वागत है। तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख रहे होंगे। अब देखिए, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कि बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट है कि बार्क, जो कि Bhabha atomic research centre work assistant का जो फॉर्म आया था, उसमें से चाहे ड्राइवर का हो, स्टेनोग्राफर का हो या work assistant level number one का हो, ठीक है, तो इसमें से कितने फॉर्म डाले गए हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, और इसका एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाला है या कब तक इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा, इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जान लेते हैं। और जो भी नए स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं इम्पोर्टेंट जो कि रहने वाला है कि सबसे पहले अगर आपको सारी इन्फॉर्मेशन जानना है BARC Bhabha atomic research centre से रिलेटेड तो RTI कैसे किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ RTI रिपोर्ट, जिसके तहत बिल्कुल आप सभी को पता है कि RTI राइट इन्फॉर्मेशन होता है, जिसके तहत किसी भी विभाग के द्वारा सही ब्यौरा दिया जाता है। तो चलिए हम उससे रिलेटेड बिल्कुल क्लियर हो जाते हैं कि कब तक इसका एग्ज़ाम होने वाला है और क्या इसका फुल डिटेल्स रहने वाला है। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने एंड्रॉयड फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है। सबसे पहला है RTI, ठीक है, RTI सर्च करना है। तो चलिए हम यहाँ पे RTI सर्च कर देते हैं। इसके बाद जो फर्स्ट पेज आपका आएगा उस पर क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद, ठीक है, अगर आपको यहाँ से डिटेल्स जानना है तो व्यू स्टेटस, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। या आपको क्या करना है कि अगर सबमिट रिक्वेस्ट, अगर आपको RTI करना है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, सबमिट रिक्वेस्ट वाले बटन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम RTI कर रहे हैं तो चलिए हम लोग बिल्कुल डिटेल्स में थोड़ा सा पहले इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस प्रकार आपका यहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। सबसे पहले हम ये ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए बता देते हैं, उसके बाद इसके डिटेल्स के बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जैसा कि लिखा गया सेलेक्ट मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट, ठीक है, या तो आप लोग डायरेक्ट यहाँ से सर्च करके देख सकते हैं, जैसे ही बार्क देंगे तो सारा डिटेल्स इसमें ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। या आप लोग क्या करेंगे, डीआरडीओ जिससे भी रिलेटेड आपको अगर इसमें इंफॉर्मेशन जानना है तो आप लोग यहाँ से दे सकते हैं। जैसे डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है तो यहाँ पे सर्च कर लेना है, फिर नीचे आना है एटॉमिक एनर्जी, जो भी आपका यहाँ पे है एटॉमिक मिनरल ये नहीं है तो bhabha atomic research centre है, तो ये आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो bhabha atomic research centre चलिए हम सेलेक्ट कर लिए यहाँ पे।
अब नीचे आना है, नीचे क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी सही वाला देना है, क्योंकि इसका जब भी रिपोर्ट आएगा तो आपके ईमेल आईडी पे ही भेजा जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या करिएगा कि मैसेज जो कि आपको यहाँ पे रिसीव्ड होगा तो आपको मोबाइल नंबर सही सही डालना है, फिर कंफर्म मोबाइल नंबर डालना है, फिर आपको यहाँ पे नेम डाल देना है, फिर आपका जो भी जेंडर है उसको आपको फिलअप कर देना है, फिर आपका जो भी एड्रेस है एड्रेस डाल देना है, ठीक है। उसके बाद पिन कोड और जो भी आपका कंट्री, जैसे इंडियन है तो इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। स्टेटस आपको यहाँ पे स्टेट, सॉरी स्टेट यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है, फिर स्टेटस, ठीक है, रूरल या अर्बन जिसमें भी आते हैं आपको सेलेक्ट कर लेना है। एजुकेशनल स्टेटस फिर सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, फ़ोन नंबर लिख के यहाँ पे सर्च कर देना है। तो देखिए अब नेक्स्ट अगर बात कर ले यहाँ पे सिटीजनशिप, तो यहाँ पे जो भी है आपको सर्च कर लेना है। अब है is the applicant below poverty lines, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप लोग क्या कर सकते हैं कि मैक्सिमम RTI में तीन हज़ार कैरेक्टर्स वर्ड्स में आप लोग लिख के यहाँ पे आ, सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे देखिए सेलेक्ट कर लेना, अगर आपको करना है तो यस कर देना है, अदरवाइज अगर इससे कम कर रहे हैं तो नो करना है। अगर आप लोग तीन हज़ार से ज़्यादा वर्ड में अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछते हैं तो आपको यहाँ पे चूज फाइल भी अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। अदरवाइज आप छोड़ भी सकते हैं इसको। तो जैसे देखिए यहाँ पे आपको जो भी इन्फॉर्मेशन लेना है तो सबसे पहले ऊपर लिख देना है डियर सर, ठीक है, यहाँ पे लिख दिए। तो जैसे देखिए एप्लीकेशन आप लोग जब भी लिखते हैं तो वैसे ही ऊपर में थोड़ा सा लिख देना है। फिर नीचे में जो भी आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो आप लोग दे लिख दीजिए, जो कि फॉर्म भरे होंगे तो उसके ऊपर में लिखा हुआ होगा उसको लिख देना है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में आपको जैसे जो भी क्वेश्चन पूछना है इसमें कि जैसे Bhabha atomic research centre level number one में कितने फॉर्म फिलअप हुए हैं, और कैटेगरी वाइज अगर आपको देना है तो कैटेगरी वाइज आप लोग दे सकते हैं, या आप लोग स्टेनोग्राफर के देखना चाहते हैं तो स्टेनोग्राफर के देख सकते हैं, या आप लोग ड्राइवर का तीनों का किसी भी प्रकार से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट हो गया। सेकेंड नंबर में अगर आपको इसमें पूछना है कि इसका एग्जाम कब तक होगा तो ये भी आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। और भी अगर आपके क्वेश्चन हैं तो वो आप लोग यहाँ पे नीचे में थर्ड नंबर में दे के सर्च कर सकते हैं। बस तीन हज़ार वर्ड से कम होना चाहिए, अगर ज़्यादा हो रहा है तो फिर भी आप लोग पूछ सकते हैं। नीचे बस फाइल को क्या करना पड़ेगा, चूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप लोग अपने तरीके से देख सकते हैं। जब आप लोग ये अगर भर लेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे दस रुपया आपको यहाँ पे पेड करना पड़ेगा, क्योंकि RTI का फीस जो होता है वो दस रुपया आपको देना पड़ता है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले इसको सारे भर लेते हैं, फिर आगे स्टेप आपको बताएंगे कि आगे कैसे इसका पेमेंट दस रुपया करना है।
तो दोस्तों जैसे ही आप लोग वहाँ पे फिलअप करके जैसे ही सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस प्रकार यहाँ पे देखिए पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पे क्या करना है, दस रुपया जो कि RTI फ़ी है उसको पेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, इंटरनेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड इसको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको पेमेंट गेट वे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपको क्या करना है, पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ से आप लोगों को जिस प्रकार पेमेंट करना है यहाँ से आप लोग कर सकते हैं एसबीआई बैंकिंग से या यूपीआई से। तो देखिए हम यहाँ पे नहीं करने वाले हैं क्योंकि जो बंदे हैं, ठीक है, कुछ स्टूडेंट हैं जो पहले से ही RTI कर चुके हैं और पिछले वाले वीडियो पे कमेंट किए थे, ठीक है। तो उनका देखिए पर्सनल नंबर से हम लोग क्या किए, बोले कि उनको आईडी, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड होगा वो आप लोग भेज दीजिएगा, उसके बाद हम बताने वाले हैं। तो अब लोग चल अब चलिए हम लोग चलेंगे इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों देखिए अगर अब हम यहाँ पे बात करें कि कितने फॉर्म्स कैटेगरी वाइज यहाँ पे फिलअप हुए हैं, ठीक है, और इसका एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाला है, तो इसमें देखिए एग्जैक्ट एग्ज़ाम डेट होगा वो नहीं बताएगा, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन कुछ थोड़ा सा दे दिया जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली इतने मंथ के अंदर ले लिया जाएगा, तो इस प्रकार दिया जाता है। तो देखिए क्या हुए कि स्टूडेंट अभी RTI किए हुए ही है, तो जैसे ही इसका रिप्लाई आता है, ठीक है, रिप्लाई इसका छः से सात दिन के मैक्सिमम अंदर आ जाता है, ठीक है, बहुत में दस दिन भी लग जाता है लेकिन आ जाएगा। तो जैसे ही इसका रिप्लाई आएगा तो नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड वीडियो बताने वाले हैं। लेकिन देखिए कुछ थोड़ा सा अनुमान मेरे पास पहले से ही है क्योंकि हम इसका फॉर्म फिलअप किए हुए हैं पहले से ही। तो इसमें देखिए अप्रॉक्सीमेटली अगर बात करें, ठीक है, तो अगर फॉर्म फिलअप की बात करें तो फॉर्म फिलअप इसमें देखिए एक लाख से कम नहीं हुआ होगा, ठीक है, एक लाख से ऊपर ही फॉर्म। पिछले बार मेरे टाइम में फॉर्म बहुत कम ही फिलअप हुआ था, उसमें मेरे टाइम फिफ्टी के फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुआ था, ठीक है, पचास हज़ार। और उसके बाद जो फॉर्म एग्ज़ाम देने के लिए गए थे मात्र पच्चीस हज़ार के करीबन आसपास देने के लिए गए थे। तो ये हो गया। और मेरे टाइम में जो एग्ज़ाम लिए थे तो एग्ज़ाम एक पॉइंट फाइव ईयर्स में, ठीक है, तो करीबन एक साल लग गया था, जो कि आपको नेक्स्ट वीडियो में होगा। तो हम जितने भी मेरे एडमिट कार्ड्स हैं या रिजल्ट हैं वो सारा लेते आएंगे, क्योंकि पहले से ही बहुत ज़्यादा ढूंढना पड़ता है, तो इस कारण से खोजने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो हम बिल्कुल आपको लेते आएंगे, सारा प्रूफ के साथ दिखाएंगे। तो आप लोग क्या करिए कि Knowledge jee 24 को सब्सक्राइब करिए, इसके माध्यम से छोटी ही इन्फॉर्मेशन क्यों ना हो तो सारी आपको मिलती रहेगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।